हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज फिर से आपका स्टूडेंट मोटिवेशन में स्वागत है। और जो आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Never Quit, यानी कि कभी हार मत मानो। दोस्तों, जब हम लाइफ में आगे बढ़ते हैं या फिर कुछ नया करने की कोशिश करते हैं तो हमें पॉजिटिव लोग भी मिलते हैं और नेगेटिव लोग भी मिलते हैं। अगर आप लाइफ में कुछ करना चाहते हैं तो आपको नेगेटिव लोगों से दूर रहते हुए पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ना है और लाइफ में आए किसी भी फेलियर से बिल्कुल भी नहीं डरना होगा। लाइफ में हमेशा याद रखिए, विनर वो लोग नहीं होते जो कभी फेल नहीं होते, बल्कि विनर वो लोग होते हैं जो कभी भी हार नहीं मानते। अगर आप लाइफ में अपने ड्रीम को अचीव करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों पर फोकस करना है। पहला है बिलीव इन योरसेल्फ, यानी कि आपको खुद पर भरोसा रखना है, और दूसरा है never quit and keep moving, यानी कि आपको हार नहीं माननी, चलते रहना है। आप अपनी ड्रीम को पाने के लिए जिस रास्ते पर चलोगे वो रास्ता कभी भी आसान नहीं होगा, वो बहुत ज़्यादा मुश्किलों से भरा होगा और उस रास्ते पर बहुत सारे ऐसे लोग भी मिलेंगे आपको जो आपको आपके ड्रीम से दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे, पर आपको इतनी सारी कठिनाई होने के बावजूद भी हार नहीं माननी। आपको खुद पर भरोसा रखते हुए आगे बढ़ते रहना है। अगर आपने हार मान ली तो आपका ड्रीम एक ड्रीम ही बन के रह जाएगा और एक दिन आप खुद से कहोगे, मतलब फ्यूचर में जब आप किसी दिन मतलब अपने अतीत को याद करोगे तो आप खुद से कहोगे कि मैं ये कर सकता था, मुझे ये करना चाहिए था। आपको कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ आपका ड्रीम नहीं है, आपके इस ड्रीम से आपकी फैमिली का ड्रीम भी जुड़ा हुआ है, आपके फ्रेंड्स का ड्रीम भी जुड़ा हुआ है, आपके रिलेटिव्स का ड्रीम भी जुड़ा हुआ है, आपके पड़ोसियों का ड्रीम भी जुड़ा हुआ है, यानी कि बहुत सारे लोगों का ड्रीम आपके ड्रीम के साथ जुड़ा हुआ है। ये सिर्फ अपना ड्रीम मत समझिए। अगर आप अपने ड्रीम को प्राप्त करते हुए असफल हो गए हैं तो कोई बात नहीं, फिर दोबारा खड़े हो जाइए, क्योंकि इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कल क्या हुआ था। पास्ट की बातें पास्ट में ही रहने दो। आज आपको फिर से एक नया दिन मिला है। फर्क इस बात से पड़ता है कि आपने अपने ड्रीम को पाने के लिए आज क्या किया, आज क्या करने वाले हो। आप अपनी लाइफ में तब तक सफल नहीं होंगे तब तक सफल नहीं हो सकते जब तक आप हिम्मत नहीं छोड़ देते। अगर आपने हिम्मत छोड़ दी और हार मान ली तो आपकी लाइफ में कोई भी ऐसा दिन नहीं होगा जिस दिन आपको पछतावा ना हो। यानी कि जब आप फ्यूचर में होंगे तो आपकी लाइफ का हर एक मोमेंट, हर एक दिन, मतलब हर एक लम्हा उसी पछतावे के साथ गुजरेगा। आपको बहुत ज़्यादा रिग्रेट होगा कि आपने इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को कैसे छोड़ दिया, कैसे गिव अप कर दिया। उस टाइम पे आपको लगेगा कि ये बहुत आसान था, मैं कर सकता था, पर लेकिन उसका कोई मतलब उसका फिर उस टाइम पे कोई फ़ायदा ही नहीं रहेगा। आपको वो फेलियर याद आएगा, बार बार याद आएगा। अब ये बात आपको डिसाइड करनी है कि आपको अपनी लाइफ में हर पल खुशी के साथ बिताना है या फिर अपने उस लम्हे के साथ जिस वक्त आपने हार मानी थी। तो दोस्तों, मैं फिर से लास्ट में इसे समराइज़ करूंगा। जो है आपको सिर्फ दो चीज़ों पर फोकस करना है। पहला है खुद पे भरोसा रखना है और दूसरा है आगे बढ़ता रहना है, हिम्मत नहीं हारनी, आगे बढ़ते रहना है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चाहते हैं कि वीडियो किसी और के काम में आए तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। Thank you.